सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर थर्टी डिस्कस करें बच्चों। क्लास सेवन्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट साइंस की, टॉपिक है लाइट। 11 नवंबर 2021 की वर्कशीट है, तो स्टार्ट करते हैं।
Structure is present behind the cornea which is called iris. The distinctive color of the eyes is due to iris. Is it may be black, brown, blue or green in color. Okay, cornea के पीछे, कार्निया जो होती है उसके पीछे एक गहरे रंग की पेशी संरचना है जिसे परितारिका कहा जाता है। आंखों का विशिष्ट रंग आइरिस के कारण होता है। ठीक है, ये कैसा भी हो सकता है, काला, भूरा, नीला, हरा, कैसे भी रंग की हो सकती है आँख। ठीक है, in the iris there is a small opening called pupil. The size of pupil is reduces in intense light and get enlarged in dim light. This is controlled by iris. Thus iris controls the amount of light entering into our eyes. Okay, परितारिका एक छोटा सा छिद्र होता है जिसे पुतली कहा जाता है। पुतली का आकार जो होता है वो तेज प्रकाश में घट जाता है तथा कम प्रकाश में बढ़ जाता है। पुतली के साइज को परितारिका नियंत्रित करती है और इस प्रकार हमारी आंखों में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को ये नियंत्रित करता है। Behind the pupil of the eye is eye lens, it is convex in shape. आँख की पुतली के पीछे लेंस होता है, ये आकाश आकार में उत्तल होता है। The lens focuses light on the back of the eye on the screen called retina. और लेंस आँख के पीछे प्रकाश को एक स्क्रीन पर केंद्रित करता है जिसे रेटिना कहते हैं। The retina contains two types of light sensitive nerve cell. Nerve cells. Retina में दो प्रकार की प्रकाश संवेदनशील तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं। पहला दे रखा है rod cells, these are sensitive to dim light. पहला है रोड सेल्स, इसे हिंदी में कहते हैं शलाकाएं कोशिका। ये जो डिम लाइट होती है, मंद प्रकाश जो होता है, उसके लिए ये सुग्राही होती हैं। कौन से सेल्स जो होती हैं, शंकु कोशिकाएं, these are sensitive to bright light and colour. ये तीव्र प्रकाश मतलब तेज प्रकाश और रंगों के लिए सुग्राही होती हैं। ऑप्टिक नर्व्स, Transmits the sensation image in the form of signals to the brain. जो ऑप्टिक तंत्रिका संवेदनाओं को मस्तिष्क तक पहुंचाती है। At the junction of optic nerve and retina there are no sensory cells since no vision is possible at this spot it is called blind spot. Optic तंत्रिका और रेटिना की संधि पर संवेदी कोशिकाएं नहीं होती हैं, चूंकि इस स्थान पर कोई दृष्टि संभव नहीं है, इसे ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। Some interesting facts about eye. नेत्र के बारे में कुछ रोचक तथ्य हैं। बारे में मतलब आंखों के बारे में कुछ रोचक तथ्य पढ़ेंगे। The human eye can differentiate approximately ten million different colours. जो मनुष्य की आंख है वो लगभग दस लाख अलग अलग रंगों में अंतर कर सकती है। The human eye blink seventeen times per minute और an average of forty two lakhs time a year. मनुष्य की आंख एक मिनट में सत्रह बार और एक साल में लगभग बयालीस लाख बार औसतन झपकती है। It's impossible to sneeze with your eye open. अपनी आंख खोलकर छींकना असंभव है। While a fingerprint has forty unique characteristic an iris has two fifty six. Fingerprint में चालीस विशिष्ट विशेषता होती हैं जबकि आइरिस में दो सौ छप्पन। Only fish vitamin A and vitamin C all helps to preserve good eyesight. केवल मछली, विटामिन ए और विटामिन सी, मछली का तेल, विटामिन ए और विटामिन सी नेत्र की दृष्टि के लिए सबसे अच्छा होता है। Six by six vision means that the viewer is able to read normally at a distance of six metre. Six by six vision का अर्थ है कि जो व्यूअर्स है वो छः मीटर की दूरी से नॉर्मली पढ़ सकता है। अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है, name the two types of nerve cells present in retina, write their functions. ठीक है, इसमें पूछा गया है रेटिना में मौजूद दो प्रकार की तंत्रिका कोशिकाओं के नाम बताइए और उनके कार्य भी लिखिए। तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, यहाँ से लिखेंगे आंसर नंबर वन। देखिए, the retina contains two types of light sensitive nerve cells. Retina में दो प्रकार की प्रकाश संवेदनशील तंत्रिका कोशिका होती है। पहला है रोड सेल्स, ठीक है, शलाकाएं कोशिकाएं। These are sensitive to dim light, ये मंद प्रकाश के लिए सुग्राही होती हैं। सेकंड है कॉन्स सेल, शंकु कोशिकाएं। These are sensitive to bright light and colour, ये तीव्र प्रकाश और रंगों के लिए सुग्राही होती हैं। अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू है, what happens to the pupil of the eyes when bright light falls on our eyes. क्या होता है जब तेज रोशनी हमारी आंखों पर पड़ती है तो आंखों की पुतली का क्या होता है? तो देखिए इसका आंसर आप लिखेंगे, the size of pupil is reduces in intense light and get enlarge in dim light, this is control by iris. तो इसका आंसर हो गया पुतली का आकार तेज प्रकाश में घट जाता है और कम प्रकाश में ये बढ़ जाता है। ठीक है, पुतली के साइज को परितारिका जो होती है आइरिस वो नियंत्रित करती है। ठीक है बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। फिलअप है, देखिए the lens focuses the light on the back of the eye on a layer called retina. इसमें रेटिना आएगा। जो लेंस आंख के पीछे रेटिना नामक एक परत पर प्रकाश केंद्रित करता है। The distinctive colour of the eyes is due to iris. आंखों का विशिष्ट रंग आइरिस के कारण होता है, इसमें आइरिस आएगा ब्लैंक में। The spot at which no vision is possible is called blind spot. नेत्र में जिस स्थान पर कोई दृष्टि संभव नहीं होती उसे ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। Iris controls the amount of light entering into the eyes. Iris control करता है आंख में जो प्रकाश की मात्रा प्रवेश करती है उसको। अब क्वेश्चन नंबर फोर है last, how are we able to see objects. हम वस्तुओं को कैसे देख पाने योग्य हैं? तो इसका आंसर आप लिखेंगे आंसर नंबर फोर का, we are able to see things with the help of eyes. हम वस्तुओं को आंखों की सहायता से देखने योग्य हैं। ठीक है, ये आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई है स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.